नमस्कार, आज हम जिस विषय का अध्ययन करेंगे वह है आपकी बुद्धि, मेरी बुद्धि, इसकी बुद्धि, उसकी बुद्धि और ये बुद्धि है क्या, यही हम आज चर्चा करेंगे। तो बुद्धि की कुछ प्रमुख परिभाषाओं की आज हम बात करेंगे कि बुद्धि क्या है और किसने इसको क्या कहा है। तो जनरली तो बहुत ही स्मृति स्तर के ये प्रश्न आते हैं कि किसी के अनुसार पूछ ले, लेकिन आप अगर जानते रहेंगे तो आपके लिए बेहतर रहेगा। बुद्धि की जब भी बात करेंगे तो कुछ प्रमुख आपकी परिभाषाएं आपके दिमाग में आनी शुरू हो जाती हैं कि सीखने की योग्यता है, चिंतन की योग्यता है, समस्या समाधान की योग्यता है, अनुकूलन की योग्यता है, तर्क करने की क्षमता है, स्मृति की योग्यता है, कल्पना करने की योग्यता है। लेकिन अगर आप बात करेंगे किसी के अनुसार बुद्धि को परिभाषित करने की, तो कुछ प्रमुख परिभाषाएँ आज मैंने कलेक्ट की हैं जो मैं आपके सामने यहाँ पे रखना चाहूँगी। पहली परिभाषा है, अगर बात करेंगे जो सबसे पॉपुलर परिभाषा है बकिंघम की, सीखने की योग्यता बुद्धि है। बुद्धि क्या है? बुद्धि सीखने की योग्यता है। अब इसको याद कैसे करेंगे? बक नहीं सीखना, अक्सर कहते हैं ना सीख लो, नहीं बक नहीं करना, तो क्या बक नहीं सीखना, तो बकिंघम नहीं सीखना, मतलब नहीं सीखना हटा दीजिए, तो बक सीखने की योग्यता इन्होंने क्या कहा, बकिंघम। अर्थात अगर कोई चीज़ कोई सीख सकता है तो अर्थात उसके पास क्या है, बुद्धि है। दूसरी जो डेफिनेशन है वुडवर्थ के अनुसार, कार्य करने की विधि। देखिए ये योग्यता नहीं, ये मेथड बोल रहे हैं, किसी चीज़ को करने का मेथड जो होता है वही है आपकी बुद्धि। तो वुडवर्थ ने इसको एज अ मेथड बताया कि किसी कार्य करने की जो विधि होती है वही बुद्धि कहलाती है। तीसरी जो मैं डेफिनेशन लेके आई हूँ ऑक्सफोर्ड की, ऑक्सफोर्ड ने इसको ऐसे डिफाइन किया है कि ज्ञान की योग्यता, अधिगम की योग्यता, अवबोध की योग्यता, अनुभव की योग्यता, ये सारी योग्यताएं क्या होती हैं, बुद्धि होती है। ज्ञान जानते हैं, जस्टिफाइड ट्रूथ एंड बिलीव। अधिगम आप जानते हैं, ज्ञान आदत अभिवृत्तियों का अर्जन, ठीक है, इसकी भी योग्यता, मतलब अधिगम करने की योग्यता जो होती है वो भी बुद्धि है। अब देखिए अवबोध, किसी चीज़ को समझने की योग्यता क्या होती है, बुद्धि होती है। किसी चीज़ को अनुभव करने का, परसीव करना, परसीविंग की जो पावर होती है वो भी क्या होती है, बुद्धि होती है। अब देखिए नेक्स्ट जो डेफिनेशन है वो ऑल वर्ड डिक्शनरी की डेफिनेशन है, वो है तर्क करने की क्षमता, स्मृति मतलब किसी चीज़ को मेमोरी में लाने की क्षमता, ज्ञान, अनुभव, समझ, कल्पना, निर्णय, अर्थात इतनी सारी चीज़ों के रूप में उन्होंने बुद्धि को परिभाषित किया। तो काफ़ी ब्रॉड ये डेफिनेशन है, अगर इस डेफिनेशन को आप याद करेंगे तो काफ़ी सारी डेफिनेशन इसमें आ जाएंगी। लेकिन जो नया वर्ड इन्होंने जोड़ा कि कल्पना करने की जो कल्पनाशीलता है वो भी क्या है, बुद्धि है। और निर्णय करने की जो क्षमता है, कोई डिसीजन मेकिंग जो आपकी पावर होती है वो भी क्या, वो कैपेसिटी भी बुद्धि कहलाती है। नेक्स्ट जो आपकी डेफिनेशन है वो है टर्मन के अनुसार, बहुत ही फेमस, अब देखिए, अगर टर्मन ने क्या कहा कि यह अमूर्त विचार करने की जो योग्यता होती है वही बुद्धि होती है। तो टर्मन के अनुसार अगर बात करें तो जो हम विचार हमारे दिमाग में आते हैं, अमूर्त एब्स्ट्रैक्ट जो आपके चीज़ें होती हैं दिमाग में, तो उसकी योग्यता क्या होती है, बुद्धि होती है। नेक्स्ट डेफिनेशन है गाल्टन के अनुसार। तो उन्होंने कहा विभेद की क्षमता हो या चयन की क्षमता हो, मतलब किसी चीज़ में डिस्क्रिमिनेशन करना है, अलगाव करना है, किसी चीज़ में भेद बताना है या चयन करना है, किसी चीज़ को चूज करना है, तो ये दोनों आपकी जो क्षमताएं हैं वो क्या कहलाती हैं, बुद्धि कहलाती है। नेक्स्ट जो डेफिनेशन यहाँ पे है वह है अवधान शक्ति के रूप में बुद्धि। तो स्टाउट ने ये डेफिनेशन दी है कि बुद्धि क्या है, अवधान शक्ति है। अगर किसी चीज़ को अटेंशन में आते हैं अगर आप, तो वही शक्ति क्या होती है, आपकी बुद्धि होती है। नेक्स्ट जो डेफिनेशन है रास के अनुसार, तो इन्होंने क्या कहा कि लंबा चौड़ा है, लेकिन जनरली हम क्या देखेंगे कि रास ने कहा है कि जो अनुकूलन की योग्यता होती है वही आपकी बुद्धि होती है। मतलब कहीं आप जो अनुकूलन करते हैं, किसी चीज़ का एडाप्शन करते हैं, अपनी चीज़ों को जो सीखे होते हैं उसको नवीन परिस्थिति में यूज़ करते हैं, या जो आप में चेंजिंग आती है अनुकूलन के थ्रू, तो वही आपकी जो शक्ति होती है, वो क्षमता होती है, वो क्या होती है, बुद्धि होती है। नेक्स्ट डेफिनेशन जो हम देखेंगे वह है क्रूम के अनुसार नवीन परिस्थितियों में उत्तम प्रतिमानों के पुनर्योजना का गुण। तो जो नवीन परिस्थितियां होती हैं, आपको पता है कि पूर्व से भिन्न, अर्थात जो कंडीशन में आप रहे हैं उससे भिन्न, तो उसमें जो प्रतिमान, उत्तम प्रतिमान की पुनर्योजना होती है, वह गुण क्या होता है, बुद्धि होती है। तो ये भी एक अच्छी परिभाषा आप मान सकते हैं। नेक्स्ट जो डेफिनेशन है वुडरो के अनुसार ज्ञान अर्जन की क्षमता, जो ज्ञान आप अर्जित करते हैं, नॉलेज अटेन करते हैं मस्तिष्क में, क्योंकि ज्ञान का जो प्रोसेस होता है वो क्या होता है, संज्ञानात्मक होता है, तो वो अर्जन की क्षमता क्या होती है, वही बुद्धि होती है। नेक्स्ट जो डेफिनेशन है बर्ट के अनुसार, उन्होंने कहा निर्णय, समझ, तर्क। निर्णय लेने की क्षमता, समझने की क्षमता या तर्क करने की क्षमता क्या होती है, बुद्धि होती है। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अगर वैसे तो चमक रहा है बीच में, कोई दिक्कत नहीं, जो मैं बोल रही हूँ आप नोट भी कर सकते हैं, और बहुत ज़्यादा डेफिनेशन आपको रटने की जरूरत नहीं, बस मैं यहाँ बताने की कोशिश कर रही हूँ कि कितने लोगों ने इसको किस प्रकार से बताया। नेक्स्ट डेफिनेशन है एबिघस के अनुसार, वो उन्होंने कहा है कि संगठन की जो शक्ति होती है, किसी जो संगठन की जो शक्ति होती है, संगठन की शक्ति वही आपकी क्या होती है, बुद्धि होती है। नेक्स्ट जो आपकी डेफिनेशन है स्टर्न के अनुसार, ये बहुत ही फेमस है, नवीन परिस्थितियों में समायोजन की योग्यता, कि आप जो एडजस्ट करते हैं, एडजस्टमेंट पावर होती है, वो भी क्या होती है, बुद्धि होती है, लेकिन कहाँ, नवीन परिस्थितियों में। अब देखिए नवीन और स्टर्न एन एन कोलैप्स कर रहा है, तो आप ऐसे याद कर सकते हैं कि नवीन परिस्थितियों में जो आपकी समायोजन की योग्यता होती है वो क्या होती है, बुद्धि होती है। किसके अनुसार, स्टर्न के अनुसार। नेक्स्ट जो डेफिनेशन है आपकी गैरेट के अनुसार कि समस्या समाधान की योग्यता बुद्धि होती है। अब आप कैसे समझेंगे कि बुद्धि क्या है, ये तो हो गई डेफिनेशंस, अब आपको समझना है बुद्धि क्या है। विभिन्न प्रकार की आपकी संज्ञानात्मक प्रक्रियाएं होती हैं और उसकी जो कैपेसिटी होती है उसको करने की, वही आपकी बुद्धि है। मतलब ये क्या है, कैपेसिटी है आपके मस्तिष्क में जो विभिन्न प्रकार की संक्रियाओं में भाग लेती है, उसको करने के लिए क्या करती है, उसको शक्ति प्रदान करती है। जैसे यहाँ जो नए वर्ड आया, आप देखिए, कार्य करना हुआ, सीखना हुआ, अंडरस्टैंड करना हुआ, एक्सपीरियंस लेना हुआ, ठीक है। आप देखिए स्मृति जो आपकी होती है, मेमोरी हुआ, या कल्पना करना हुआ, निर्णय लेना हुआ, अमूर्त विचार हुआ, विभेद करना हुआ, अटेंशन में आना हुआ। इसके अलावा आप देखिए बहुत सारी आपकी चीज़ें हैं जो यहाँ पे दिख रही होंगी। तो सारी चीज़ों को आप देखें तो सारी डिफिनीशंस मिला देंगे तो वास्तव में प्रत्येक संज्ञानात्मक जो क्रियाएं होती हैं उनकी करने की जो क्षमता होती है आप उसको बुद्धि कह सकते हैं। अगर आप चैतन्य अवस्था में हैं तो बुद्धि जो होती है वो एक प्रकार की योग्यता है जो हमें ये बताती है कि हमें कोई चीज़ कैसे करनी है। कि तो कहता है बुद्धिहीन है, तो किसी पास ऐसा तो नहीं ज़ीरो बुद्धि हो। तो बुद्धि बहुत सारी लेवल पे होती है। जैसे आप आईक्यू टेस्ट करते हैं तो उसका फॉर्मूला क्या होता है कि आपके जो मेंटल एज है अपन एक्चुअल एज है इंटू 100 आप करते हैं तो आपकी आईक्यू निकलती है। तो वो जो लेवल बताता है, जैसे 140 से ऊपर प्रतिभाशाली है, इधर 20 से नीचे एकदम जड़ है, तो ये बताता है कि आपकी जो आईक्यू है उसका लेवल क्या है। लेकिन ऐसा नहीं है कि बुद्धि किसी की शून्य है। तो बुद्धि एक प्रकार की योग्यता होती है और ये विभिन्न हमारी क्रियाओं में सहायक होती है और ऐसी कई संक्रियाएं हैं कि बुद्धि के बिना आपका नहीं हो सकता। तो एक विचार है, एक योग्यता है आपके अंदर, वो वही चीज़ आपकी बुद्धि कही जाती है।